ये तस्वीरे हैं साल 1998 में आई फिल्म यार तो हो नहीं था कि जिसमें एक्टर अजी देवगन ने एक चोर का किरदार निभाया था वैसे तो ये फिल्म लोगों को काफी पसंद आई थी मगर इस फिल्म के कुछ सीन ऐसे थे जो आज करीब 23 साल बाद भी लोगों को याद है इसे फिल्म में एक सीन था जब अभिनीता अजे पुलिस से बचने के लिए रेलवे ट्रेक पर गाली दोडाते हैं और छलांग मार कर चलती हुई ट्रेन पर चड़ जाते हैं खैर ये तो बात हुई फिल्मी दुनिया के एक सीन की मगर आपको बता दे कि हिंदुस्तान की जमीन से करीब 7486 किलोमीटर दूर बिटेन में एक ऐसा ही मंज़त देखने को मिला जब लोगों ने रेलवे ट्रेक पर एक लगजरी कार को दोड़ते हुई देखा असल में हाटफॉट शेयर के चैंशन में जब एक कार वाले शक्स को पुलिस ने रोकनी की कोशिश की तो ड्रैवर वहाँ से भागने लगा और कोई सड़क सामने नहीं दिखी तो वो रेलवे ट्रेक पर ही गारी चला कर वहाँ से फरार होनी की कोशिश करने लगा ड्रैवर के इस तरह कार चलाने की वज़ा से दो पुलिस वाले भी खायल हो गए घटना उस वक्त हुई जब चैंशन रेलवे स्टेशन पर एक पुरुष और महिला पुलिस अधिकारी ने कार को रोकनी की कोशिश की और चालक को गाली से बाहर निकलने के लिए कहा पास के घर से रिकॉर्ड किये गए वेडियो में साफ तौर पर नजर आ रहा है कि महिला अधिकारी जो हाथ में डंडा लिये हुए है वो चिला रही है कार से बाहर निकलो फिर पुरुष अधिकारी को ये कहते हुए सुना जा रहा है कि कार से बाहर निकलो इस पर ड्राइवर ने अचानक गारी पीछे की और ली और दोनों को चोड़ पहुचाते हुए वहाँ से भागने लगा इस दोरान गारी का दर्वाजा खुला हुआ था और पुरुष सिपाही को कार चालक ने आगे तक घसीट लिया इसके बाद ड्राइवर पुलिस से बचने के चकर में रेलवे लाइन पर पहुच गया और तेज रफ़तार सी ट्रेक पर ही कार को दोड़ाने लगा स्टेशन के कैमरे में रिकॉड वीडियो में कार पटरी पर फिसलती हुई और ट्रेक पर दोड़ने की वज़ा से धुवा देती हुई दिखाई दे रही है कार चालक ने आखिर में चैंशन और वर्ल्थरम क्रॉस स्टेशन के बीच पटरियों को छोड़ दिया अधिकारियों का कहना है कि उन्हें शुरू में ये सूचना मिली थी चोड़ी की कार को एसेक्स से काउंटी ले जाया गया था घटना के बाद कार को रोकने के लिए कम से कम दस पुलिस कारे एक अमबुलेंस और एक दमकल करमी घटना स्थाल पर मौजूद रहे पुलिस ने घेरा बनाया जिससे जनता और मोटर चालकों को स्टेशन के पास मालस्टर से आगे बढ़ने से रोक दिया गया था फिलाल ये वीडियो सोचल मेडिया पर खूब वायरन हो रही है और इस तरह के फिल्मी सीन देख कर हर कोई हैरान है हमारे देश में कई ऐसे जरूरतमंद लोग हैं जिनके मदद की गुहार आपके कानों तक नहीं पहुच पाती नजाने ऐसे कितने बेबस और मजबूर लोग हैं जो पैसों की वज़ा से मजबूर हैं आपकी थोड़ी सी मदद इनकी जिन्दगी बदब सकती है तो क्यों न मदद के लिए हाथ बढ़ाएं दोनेट करने या बाकी जानकारी के लिए नीचे दिये गए डिस्क्रिप्शन क्लिक करें